अब इस लेक्चर के अंदर मैं आपको vectors तो पहले पढ़ाए हुए हैं, vectors होते क्या हैं, लेकिन python के अंदर vectors को किस तरीके से यूज़ किया जाता है, मतलब ये कि python में आप वेक्टर ड्रॉ करने के बाद उसको कैसे पॉइंट कर सकते हैं, कभी सोचा है आपने? It it is doable. और फिर लीनियर ट्रांसफॉर्मेशंस अप्लाई करके आप कैसे देख सकते हैं, कभी सोचा है आपने? नहीं सोचा। It is doable, we are going to do that in this lecture. यहाँ पे ये स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ vectors in python, ठीक है। हम देखते हैं कि vectors कैसे ड्रॉ होते हैं। सबसे पहले दो लाइब्रेरीज आपको ज़रूरी चाहिए, import numpy as N P and then import matplotlib dot pyplot as P L T। ये दो लाइब्रेरीज आपको चाहिए, ठीक है। ये मैंने कर ली इंपोर्ट। अब अगला काम क्या है, क्रिएट अ वेक्टर। और वेक्टर क्या होता है मैंने आपको बताया है, जिसमें एक्स वाई हों। तो मैं एक वेक्टर को यहाँ पे लिखता हूँ N P dot array, array बनाते हैं और इसके अंदर वन डायमेंशन जो भी चीज़ होगी उसको हम वेक्टर बोलते हैं। सो टू बाई थ्री का एक वेक्टर हमने बना लिया। अब गौर करें, क्योंकि इसकी एक ब्रैकेट है, एक ब्रैकेट का मतलब है वन डायमेंशन है, तो ये वन डायमेंशन यानी कि आपकी एक्स और वाई को शो करती है। कोऑर्डिनेट्स, वेक्टर के कोऑर्डिनेट्स। पहले दिन वाला लेक्चर याद करें जहां पे आपको मैंने vectors के कोऑर्डिनेट्स बनाना सिखाए थे। अब हम इसको करते हैं प्लॉट, ठीक है। Let's plot this v, और इसको v को प्लॉट करने के लिए हम क्या करेंगे, let's see, plot the vector v। उसके लिए हम सबसे पहले तो कोई भी सिंपल सी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं कि किस तरीके से हम वेक्टर का जो है वो क्यूवेटर बनाते हैं। बाय the way मैं यहाँ पे ऐसे करता हूँ, कोड जो है वो कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ and then we will have a look inside, ताकि हमारा टाइम जो है वो ज़्यादा ज़ाया ना हो। अब यहाँ पे आप गौर करें, हमने यहाँ पे P L T dot figure मतलब फिगर को स्टार्ट कर लिया, ठीक है। और अगर आप गौर करें तो मैं इसको पहले रन करता हूँ then we will see कि क्या चेंज आती है। ये हमारा एक वेक्टर बन गया, ठीक है। ये वेक्टर बन गया, जीरो से स्टार्ट हो रहा है और आप सोच रहे होंगे ओरिजिन तो पीछे है, वो इस वजह से है क्योंकि ये एक्स लिम और वाई लिम जहां से आप स्टार्ट करेंगे वहां से स्टार्ट होगी। Now you see zero से स्टार्ट होके हमारे वेक्टर की जितनी लेंथ है टू बाई थ्री वो इस तरीके से यहाँ पे आ गई, ठीक है। ये वेक्टर की लेंथ आ गई। And then we also provide some kind of information, zero से वन, जीरो से वन, या जीरो है, या एंगल्स कौन कौन से हैं, स्केल यूनिट्स कौन कौन से हैं, and so on and so forth. अगर मैं इसको यहाँ से कमेंट आउट करता हूँ तब ये इसको ड्रॉ करता हूँ तो हमारा वेक्टर नहीं बनेगा, because this thing is actually providing the information कि आपका वेक्टर कैसे ड्रॉ होना है और उसका कलर कौन सा होगा, ठीक है। ये हमें चीज़ बता रही है कि आपने किस तरीके से जो ग्रिड लाइन्स हैं उनको रखना है।
ग्रिड को प्लॉट करना है कि नहीं, वो ये वाला कोड बता रहा है। मैं कहता हूँ कि जी प्लॉट करना है, एंड then ये टाइटल्स हैं कि क्या लिखना है एक्स में, क्या लिखना है वाई में, और ये आपके पास बॉक्स की जो एडजस्टेबल लिमिट है कि कहाँ पे आपने बॉक्स साइडों पे अप्लाई करना है कि नहीं, लाइक this, ठीक है। सो अगर आप करना चाहते हैं तो आपने इसको बना देना है, तो आपके पास स्क्वायर बॉक्स आ जाएगा which is which looks really good, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि वेक्टर we हमने ड्रॉ किया which was two by three, तो मैं इसको अगर थ्री बाई थ्री का करना चाहूँ then what we can do, we will just do it like this, तो ये थ्री बाई थ्री का वेक्टर बन जाएगा। सो ये कोड आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा वेक्टर को शो करने के लिए। आपने सिंपल इस कोड को रन करना है, then it will be showing you everything. अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि ठीक है ये सारा कुछ हो गया, हमारे पास कौन सी दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो वेक्टर को शो करती हैं। ये मैंने ये वाला एक लाइन यहाँ पे लगाई and then let me see, sorry copy, और ये तो हमारे पास यहाँ पे इस तरीके से वेक्टर आप ये चार लाइनों के थ्रू शो करवा सकते हैं, ठीक है। ये आपकी एक्स की लिमिट है कि एक्स ज़ीरो से कहाँ तक जाना है, ये वाई की लिमिट है, and then the other things are down there. So मैं इस चीज़ को यहाँ से ख़त्म करता हूँ ताकि आप ये वेक्टर को यहाँ पे देख सकें। This is how you can draw a vector, it's very simple. कोई भी वेक्टर आप ड्रॉ कर सकते हैं और कुछ भी उस पर परफॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। अब ये तो हो गया वेक्टर को ड्रॉ करना कि वेक्टर ड्रॉ कैसे किया जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि vectors जब ट्रांसफॉर्म होते हैं तो कैसे होते हैं।